Hello friends, this is Himanshi and welcome to Let's LEARN. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे EVS के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। पार्ट सिक्स है ये EVS Important Questions का जो डिस्कशन हम रखते हैं, स्पेशली फॉर CTET, HTET या कोई भी आपका ऐसा एग्जाम जहां पर भी EVS सेक्शन पर्यावरण अध्ययन आता है, वहां ये क्वेश्चंस आपको हेल्प करेंगे। स्टार्ट करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। फर्स्ट क्वेश्चन या कहें तो जो लास्ट क्वेश्चन था, एक क्विज क्वेश्चन रहता है हर एक वीडियो में, हर एक वीडियो के लास्ट में। तो लास्ट क्वेश्चन था zoological survey of India is at. तो जूलॉजिकल सर्वे ZSI जिसको हम बोलते हैं, ये कहाँ पर है भारत का? और ये दिल्ली में है, मुंबई में है, कोलकाता या फिर चेन्नई। तो आप में से बहुत सारे लोगों ने सही जवाब दिया है जो कि है कोलकाता। तो जिन लोग के जो कमेंट्स थे वो फीचर हुए हैं कुछ लोगों के। कोलकाता इसका राइट आंसर है। 1916 में ये फर्स्ट जुलाई को इसको एस्टेब्लिश किया गया। जो फौना है, फ्लोरा मतलब जो आपका प्लांट लाइफ है और फौना मतलब जो एनिमल लाइफ है, उसको कंजर्व करने के लिए, उस पर रिसर्च करने के लिए इसको एस्टेब्लिश किया गया, जिसके अलग अलग ब्रांचेस हैं, लेकिन जो हेडक्वार्टर्स है वो कहाँ पर है? कोलकाता, वेस्ट बंगाल में। तो ये कुछ कॉमेंट्स थे जिन लोगों ने सही आंसर की हैं, उनके ये फीचर्ड कॉमेंट्स हैं। सभी के लिए पाना तो पॉसिबल नहीं है, बट हर एक वीडियो के लास्ट में आपको एक ऐसा क्वेश्चन मिलेगा जो एक क्विज की तरह काम करेगा। आप लोग चेक कर सकते हैं, खुद के आंसर्स कर सकते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आज के लिए, World Forest Day is celebrated on which date? मतलब कि विश्व वन दिवस कब मनाया जाता है? ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को, फिफ्थ जून को, फर्स्ट दिसंबर को या सेवंथ जून को। अब यहाँ पर दो तीन क्वेश्चन आपके दिमाग में बन गए होंगे कि भाई एनवायरमेंट डे कौन सा है, या फिर जो एनवायरमेंट वीक है वो कौन सा है, और ये वर्ल्ड फॉरेस्ट डे कब होता है। तो वर्ल्ड फॉरेस्ट डे या वन दिवस जो है वो विश्व वन्य दिवस, ये सेलिब्रेट किया जाता है ट्वेंटी फर्स्ट को, फिफ्थ को, फर्स्ट को या सेवंथ को। आंसर आप लोग को मिल गया होगा जिन लोगों ने पहले पढ़ा हुआ है। फर्स्ट जो ऑप्शन है ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है, जो यूएन जनरल असेंबली के द्वारा एक रेजोल्यूशन लिया गया दो हज़ार बारह में, जिसके बाद दो हज़ार तेरह से इक्कीस मार्च को वर्ल्ड फॉरेस्ट डे की तरह हम सेलिब्रेट करने लगे। वर्ल्ड अगर हम बात करें एनवायरमेंट डे की तो फिफ्थ जून को होता है, और फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर को हम एनवायरमेंट वीक को सेलिब्रेट करते हैं या ऑब्जर्व करते हैं। तो ये तीन चीजें आप ध्यान में रखें अलग अलग। आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट है question number two, atmospheric humidity is measured by which instrument? तो एटमॉस्फेरिक ह्यूमिडिटी या वायुमंडलीय आर्द्रता किस यंत्र द्वारा मापी जाती है? ऑक्साइनोमीटर मतलब वृद्धि मापी, फोटोमीटर दीपित दीप्ति मापी कह सकते हैं इसको, हाइग्रोमीटर मतलब आर्द्रता मापी, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो हिंदी वालों के लिए आज कोशिश की गई है कि एटलीस्ट उनको सही ऑप्शंस हिंदी में भी मिल जाएं। आंसर इसका होगा एटमॉस्फेरिक ह्यूमिडिटी को मापने के लिए हम हाइग्रोमीटर का इस्तेमाल करते हैं, जो आप यहाँ देख सकते हैं इमेज में। हाइग्रोमीटर मतलब कि आर्द्रता मापी, जो मॉइस्चर है एनवायरनमेंट में उसको माप सके, जिसको हम फिर ह्यूमिडिटी का लेवल बताते हैं, देखते हैं। आप अपने वेदर जब चेक करते हैं वहां पर भी आप देखते होंगे। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हुआ। नेक्स्ट है question number three, the Chipko movement was started by whom? Chipko आंदोलन के बारे में आपने बहुत सुना होगा, बहुत बार आता है क्वेश्चन में। चिपको आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया गया था?
एंगलर के द्वारा, सुंदरलाल बहुगुणा, मेधा पटकर या नन ऑफ these. तो जो चिपको मूवमेंट है उत्तराखंड में शुरू हुआ था 1927 के अराउंड, और इसको स्टार्ट किया था, इसके जो लीडर थे वो थे या हैं कहें तो सुंदरलाल बहुगुणा। इनको भारत ने जो पद्म विभूषण है वो भी दिया 2009 में, and he is 92 years old. तो अगर हम बात करें चिपको आंदोलन की, तो ये कहाँ पर शुरू हुआ? तो उत्तराखंड में। यहाँ पर लोग बेसिकली चिपको से आप समझ सकते हैं कि जो ट्रीज थे उनसे चिपक गए, ये कह सकते हैं एम्ब्रेस किया उन्होंने, कटने नहीं दिया, एनवायरमेंट को बचाने की बात की, सेव ट्रीज का ये आप देख सकते हैं। तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हुआ। बहुत इंपॉर्टेंट है चिपको मूवमेंट के बारे में जानना। Next is question number 4, the Salim Ali bird sanctuary is located at. Salim Ali पक्षी अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो सलीम अली के बारे में आपने पढ़ा था नेक्स्ट लास्ट एक वीडियो में जो क्वेश्चन था कि बर्डमैन कहा जाता है इनको इंडिया का, तो पौंडीचेरी में है इनके नाम की बर्ड सेंचुरी, थैटेकड में, अनाकती या फिर कालाकड। तो आंसर आप खुद सोचे यहाँ पर बी ऑप्शन जो है बिल्कुल ठीक है, थाटेकड कह सकते हैं इसको, केरला के आसपास। तो ये यहाँ पर स्थित है सलीम अली बर्ड सेंचुरी, इनको बर्डमैन कहा जाता है भारत का। बहुत बड़े ऑर्निथोलॉजिस्ट हैं, बर्ड्स के क्षेत्र में इन्होंने काम किया है। नेक्स्ट है question number 5, plants which grow in light are called. प्रकाश में उगने वाले पौधों को क्या कहा जाता है? अब अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जो इंडोर होते हैं, आउटडोर होते हैं, आप बहुत सारे तरह के प्लांट्स को जानते होंगे। तो अगर हम बात करें लाइट में कौन से उगते हैं, स्कियोफाइट्स, हेलियोफाइट्स, ऑक्सिलोफाइट्स या एपीफाइट्स। तो आंसर होगा यहाँ पर हेलियोफाइट्स हैं, जो कि प्रकाश की किरणों में, या इनको सन लविंग प्लांट्स भी कहा जाता है, जो प्रकाश में, सूर्य के प्रकाश में उगना पसंद करते हैं, ये कह सकते हैं इनका नेचर ही ऐसा है। स्कियोफाइट्स बेसिकली जो अंधेरे में या प्रकाश में नहीं उगते। दूसरे ऑक्सिलोफाइट्स जो बेसिकली जो सॉइल है, जिसको एसिड सॉइल कहते हैं, वहां उगना पसंद करेंगे। एपीफाइट्स जो ब्रांचेस हैं पेड़ों की, वहां बीच में कहीं उगते हैं। तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हुआ। नेक्स्ट है question number 6, the red data book which lists endangered species is maintained by which organisation. Red data book के बारे में आपने सुना होगा, जिसमें जो एंडेंजर्ड एनिमल्स हैं, मतलब जो लुप्त होती प्रजातियां हैं, उनके बारे में बात की जाती है। इसमें कुछ कुछ चेंजेस किए जाते हैं, देखा जाता है कौन एंडेंजर्ड है, कौन सी स्पीसी। तो ये किसके द्वारा मेंटेन की जाती है, इसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन कौन सी है? यूएनओ है, WHO है, आईयूसीएन है या फिर डब्ल्यूडब्ल्यूएफ है। तो इसकी जो मेंटेनेंस की या पेरेंट जो ऑर्गेनाइजेशन है इसके पीछे वो है आईयूसीएन की, international union for conservation of natural and nature and natural resources. तो ये आप देख सकते हैं बेसिकली वही है international union for conservation of nature and natural resources, Paris में इसका हेडक्वार्टर है। तो आईयूसीएन के द्वारा मेंटेन होती है रेड डेटा बुक। आगे बढ़ेंगे, next question is question number 7, pangolins feed on. Pangolins किसको खाते हैं, किस पर जीवित रहते हैं, ये देख सकते हैं आप। पेंगोलिन्स आंट्स पर, फ्रूट्स पर, लीव्स पर या रूट्स पर। तो ये एंट्स या फिर जो आपके टर्माइट्स हैं, दीमक है या फिर जो चींटियां हैं, उनको खा करके जिंदा रहते हैं। आंट्स यहाँ पर सही आंसर होगा। नेक्स्ट है question number 8, enrichment of water body by nutrients like phosphorus and nitrogen is called. मतलब फास्फोरस और नाइट्रोजन जैसे पोषक तत्व द्वारा जल शरीर का संवर्धन क्या कहा जाता है? जब आपको एक्स्ट्रा एनरिचमेंट मिल जाए या कहें तो फास्फोरस है, नाइट्रोजन है, जब ये एक्स्ट्रा मात्रा में न्यूट्रिएंट्स अवेलेबल होंगे कहीं पर, तो इसको सक्सेशन कहेंगे, यूट्रोफिकेशन कहेंगे, स्ट्रेटिफिकेशन कहेंगे या क्लाइमैक्स वेजिटेशन कहेंगे। तो ये कहलाता है यूट्रोफिकेशन, जिसको सुपोषण हम कह सकते हैं। सुपोषण मतलब जरूरत से भी ज्यादा पोषण मिल रहा है। और इस स्थिति में क्या होगा बेसिकली, जहां पर भी जैसे पानी में ही है तो जो प्लांट्स हैं उनको अगर ज्यादा जरूरत से ज्यादा न्यूट्रिशन मिलेगा, जो फॉस्फोरस है, नाइट्रोजन है, ज्यादा मिल रही है, तो उस स्थिति में वहां एक तो ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी। Next is question number 9, cigarette smoking exposes one to which gas. जो सिगरेट स्मोकिंग है आपका वो, या सिगरेट के स्मोक में कौन सी गैस प्रेजेंट होती है, ये कहना चाहते हैं हम यहाँ पर। Sulphur dioxide, carbon dioxide, nitrogen peroxide या कार्बन मोनोऑक्साइड। तो खुद सोचे आंसर क्या होगा। सिगरेट स्मोकिंग में आपका कार्बन मोनोऑक्साइड या सिनाइड, सिनाइड करके एक गैस होती है, ये दोनों होती हैं। कार्बन मोनोऑक्साइड मेन है, इसको ध्यान में रखना जरूरी है। कलरलेस गैस है और इसी की वजह से जो स्मोकर्स हैं बहुत जल्दी हाँफने लगते हैं या अदर जो प्रॉब्लम्स हैं वो उनको फेस करनी पड़ती हैं। तो कार्बन मोनोऑक्साइड इसका राइट आंसर हुआ। और एक और क्वेश्चन जो हमने लास्ट टाइम भी किया था, ताजमहल किसकी वजह से प्रभावित हो रहा है, तो वो आप कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे, वो क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। नेक्स्ट है name the disease caused by mercury poisoning in Japan. तो मरकरी पॉइजनिंग से जापान में जो बेसिकली डिजीज फैली वो कौन सी है? जापान में पारा विषाक्तता के कारण होने वाली बीमारी का नाम इताई इताई, जेरोडेर्मा, मिजेलस या फिर मिनामेटा डिजीज। तो आंसर है इसका मिनामेटा डिजीज फैली जो जापान में, किसके कारण? मरकरी पॉइजनिंग पॉइजनिंग के कारण। तो मिनामेटा डिजीज में बेसिकली क्या है, जो फिजिकली भी वीक हो जाएगा एक व्यक्ति देखने में और स्किन से बहुत सारी तरह की बीमारियां हो सकती हैं। डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हुआ। नेक्स्ट है question number 11, photosynthesis occur in, जो प्रकाश संश्लेषण है वो कहाँ होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में, न्यूक्लियस में, क्लोरोप्लास्ट या पेरोक्सिसोम। तो ये होगा क्लोरोप्लास्ट में, जो आपकी क्लोरोफिल है वो भी यहीं पर पाई जाएगी। तो बी ऑप्शन, सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हुआ। नेक्स्ट है question number 12, pyramid of numbers in a grassland और ट्री इकोसिस्टम। जो एक घास के मैदान या फिर पेड़ पारिस्थितिकी तंत्र के अंदर संख्याओं का पिरामिड किस तरह से जाता है? Always inverted, always upright, both A and B या स्पिंडल शेप्ड। तो ये आप देख सकते हैं बिल्कुल जो आपका इकोसिस्टम है एक, या ग्रासलैंड या ट्री इकोसिस्टम है। सबसे पहले लेवल पर अगर आप देखेंगे जो प्रोड्यूसर्स हैं वो ज्यादा पाए जाएंगे फर्स्ट लेवल पर, जो पौधे हैं आपके, फिर सेकंड लेवल पर हर्बीवोर्स, फिर कार्निवोर्स और कम हुए, और देन जो प्रीडेटर्स हैं वो सबसे कम। तो जो अपराइट में जाएगा बेसिकली ऑलवेज अपराइट होगा इकोसिस्टम के अंदर जो पिरामिड है वो। Next is question number 13, identify the possible link A in the following food chain. भाई जो ये फूड चेन एक दी हुई है, इस खाद्य श्रृंखला में संभावित जो एक जगह है ए, जिसको फिल इन द ब्लैंक कह सकते हैं, इसकी जगह पर क्या आना चाहिए? प्लांट है, प्लांट के बाद इंसेक्ट है, फिर फ्रॉग है, फिर उसके बाद क्या आएगा, ये क्वेश्चन मार्क है, एंड then आपका ईगल है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? पैरट होगा, कोबरा होगा, रैबिट होगा या वोल्फ होगा। तो ऑब्वियसली आंसर क्या होगा? कोबरा होगा। और ये CTET 2011 का क्वेश्चन है आया हुआ, तो आप तैयार रहें इस तरह के क्वेश्चन के लिए। बिल्कुल बेसिक अंडरस्टैंडिंग का क्वेश्चन है भाई। पहले प्रोड्यूसर आ गया प्लांट, फिर इंसेक्ट आया जो हर्बीवोर है, फिर आपका जो फ्रॉग है वो आया, फ्रॉग के बाद आपका कोबरा या स्नेक कह सकते हैं, देन इसको ईगल ने खा लिया। नेक्स्ट है question number 14, hydroponics is related to. Hydroponics किससे संबंधित है? Growth of plant without water, growth of plant without soil, conservation of water या relation of sound with water. तो जो हाइड्रोपोनिक्स है वो संबंधित होते हैं आपका growth of plant without soil. भाई प्लांट की ग्रोथ बिना सॉइल के, मतलब वाटर में आप कुछ मिनरल्स या न्यूट्रिएंट्स वगैरह लगा करके बिना सॉइल के इसको उगाते हैं प्लांट्स को। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर सॉइल मौजूद नहीं है, तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हुआ और इसको कहेंगे हाइड्रोपोनिक्स। आज के लिए जो क्विज का क्वेश्चन रहेगा, जो लास्ट क्वेश्चन है जिसका आंसर आप लोग करेंगे नीचे कमेंट सेक्शन में, वो है which one of the following is the most stable ecosystem. बहुत आसान क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा सबसे स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र है, सबसे ज्यादा स्टेबल कौन सा इकोसिस्टम होगा इन चार में से, माउंटेन वाला, डेजर्ट में, ओशियन या फिर फॉरेस्ट इकोसिस्टम। तो इसका आंसर क्या होगा आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एक कॉन्साइज तरीके से आप आंसर करने की कोशिश करें, फीचर्ड कमेंट्स को नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे उनकी। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, अगर ये कंटेंट पसंद आया हो, सीरीज पसंद आ रही हो, तो आप वीडियो को लाइक करें, आगे शेयर करें और, और अगर पहली बार देख रहे थे तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you guys, thanks for watching. This was Himanshi signing off. All the very best.